हलो एबरीवन ट्री अंग्लिस्क लास इज बाहरे मेश्रेम आपका स्वागत है और दोस्तों आज की वीडियो में कि मैंत पुन जानकारी आप सब्सक्राइब लेकर हाँ जानकारी क्या जानने के लिए वीडियो को लास तक जरूर देखीगा तो दोस्तों जैसा कि आप सबी क पॉलिशी थी उसके अगेंस्ट ओर्डर भी आ है जिसके कारण जो ओल्ड पॉलिशी के तहट इस वकैंसी में लगे थे उनको प्रोब्लम क्रियेट हो गई है और जो लगने के बाद प्रोब्लम क्रियेट होना यह देखो गल्द बात है जो बच्छे न्यू गर्डिशन पॉल ओल्ड पॉलिशी के तहट है उनका जो प्रदर्शन है लगाता तोर पर जारी है उन्होंने क्या कुछ मांगे कि है वो सारी इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूं तो आप यहां देख सकते हैं मैं आपको दिखा रहा हूं खेल कोटे से जो बरती ग्रूप डी के कर करमचारी सर्टिफिकेट के अधार पर खेल कोटे से लगे गुरूप डी के करमचारी रविवार को सायर में जीन्द मारक स्थित नगर प्रिशिद मारक में एक्तिरत हुए थे करमचारी ने अरोप लगाया कि सरकार उन पर 2018 की खेल ग्रेडिशन नीती लगू करने पर उतार कि हैं परदर्शन में सरोकरमचारी संग और अर्याना विदेले अध्यापक संग के नेताओं ने भी भाग लिया सरोकरमचारी संग की गोहना इकाई के सची उस्रे स्यादों ने बताए कि पंजाब एंड अर्याना इकोट द्वारा उन सुत्रानुए की जो खेल ग्रेडिश पोलिसी के तहत ग्रेडिशन सर्टिफिकेट देने की मांग की और ऐसा ना करने पर सेवाएं बरखास्त करने के नोटिस जारी कर दी हैं जो की जोब लगने के बाद एक दुखद पल है चाहिए कोई भी हो चाहिए हम हो चाहिए कोई दुसरे हो यानि जोब लगने के बाद गल्द बात है जितने भी रूल रेगुलेशन जोइनिंग से पहले लगने चाहिए और जो भाई सही है न्यू ग्रेडिशन पॉलिसी के तैत जो अकदार है जोब को जोब के उनको भी एड़जेस्ट किया जाना चाहिए यह सरकार का काम है अजारों करमचारी के नोकरी खत् सुरक्षित जो सुरक्षित करें अनिता सरकार की खिलाप अंदुलन का मौर्चा खोला जाएगा और वहां पर प्रदर्शन में सुवेता डूल सुमीत लठवाल नरेश खनेल वाल और महिला करमचारी नेता अनिता ने भी अपने विचार रखें तो देखो दोस्तों अपने अग के लिए परदर्शन करना जरूरी है जो कि ये सारे करमचारी लगे में हम तो इस वीडियो में यही जानकरी देनी थी जानकरी इच्छे लगी चैनल को सब्सक्राइब कीजिगा बैल अको प्रेस कीजिगा ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पस्पोची थैक्स फवाचिं थैंक्यू गुडब बाइ